Hello student, Kalyani IAS academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं LAKHAN DAYMA, आपको हिंदी पढ़ा रहा हूं। फ्रेंड, हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कई प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है खंडकाव्य। तो पिछली क्लास में मैंने आपको महाकाव्य के बारे में पढ़ाया था और आज मैं आपको खंडकाव्य के बारे में पढ़ाने वाला हूँ। ठीक है, तो खंडकाव्य एक ऐसा टॉपिक है जहाँ से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन इससे ज़रूर पूछे जाते हैं। ठीक है, अब खंड काव्य किसे कहते हैं? तो खंड काव्य का मतलब होता है अलग-अलग पार्ट में छोटे-छोटे खंड में बटा हुआ काव्य, उसे हम खंड काव्य कहते हैं। लेकिन इसको हम एक विधिवत रूप से कैसे परिभाषित करेंगे? तो देखिए, इसमें जो खंड काव्य होता है तो सीधी सिंपल सी बात है कि वह काव्य जिसमें नायक के किसी एक अंश का वर्णन किया जाता है या उसके जीवन की घटना के किसी एक अंश का वर्णन किया जाता है तो उसे हम खंड काव्य कहते हैं। आप इसको कैसे याद रखेंगे? तो देखिए इसमें तो जिस काव्य में, ठीक है, जिस काव्य में, जिस काव्य में नायक, नायक के जीवन की, जीवन की किसी एक, जीवन की किसी एक घटना का वर्णन, किसी एक घटना का वर्णन किया जाता है, किसी एक घटना का वर्णन किया जाता है तो उसे हम खंडकाव्य कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना होगा। तो खंडकाव्य किसे कहते हैं? तो खंडकाव्य वह काव्य होता है जिसमें नायक के जीवन की किसी एक घटना का वर्णन किया जाता है, उसे हम खंडकाव्य कहते हैं। आ रहा समझ में? तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। जबकि महाकाव्य में क्या होता था? तो महाकाव्य में हम देखते थे कि जो भी नायक है उसके जीवन की संपूर्ण घटनाओं का वर्णन उसमें क्रमबद्ध रूप से किया जाता था, तो उसे महाकाव्य कहते हैं। और इसमें क्या होगा महाकाव्य खंड काव्य में? तो इसमें खंड काव्य में हम देखेंगे कि जो भी नायक है उसके जीवन की किसी एक घटना का वर्णन यहाँ पर किया जाता है। ये आपको ध्यान रखना होगा। अब इसके बाद देखिए आचार्य विश्वनाथ इस खंड काव्य के बारे में क्या कहते हैं। तो देखिए इसमें आचार्य विश्वनाथ ने कहा है, आचार्य विश्वनाथ, ठीक है, तो आचार्य विश्वनाथ ने क्या कहा है ये देखिए इसमें आचार्य विश्वनाथ, तो आचार्य विश्वनाथ ने कहा है कि खंडकाव्य महाकाव्य के एक अंश का अनुसरण करता है। ये इन्होंने कहा है, किसने? आचार्य विश्वनाथ ने। तो आपको ध्यान रखना है, इन्होंने कहा है कि खंडकाव्य, खंडकाव्य महाकाव्य, ठीक है, तो खंडकाव्य महाकाव्य के, खंडकाव्य महाकाव्य के एक अंश का, एक अंश का अनुसरण करता है, ये आपको ध्यान रखना होगा, अनुसरण करता है, ठीक है। ये इन्होंने कहा है किसने, आचार्य विश्वनाथ ने। तो एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए ये किसने कहा है कि खंडकाव्य महाकाव्य के किसी एक अंश का अनुसरण करता है, तो ये बताया है आचार्य विश्वनाथ ने, ये आपको ध्यान रखना होगा। तो एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए ये कथन किसका है, तो आचार्य विश्वनाथ का कथन है, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है फ्रेंड। अब ये तो बताया मैंने आपको ये खंड काव्य के बारे में और इसके अर्थ के बारे में आपको बताया है। अब जो खंड काव्य होता है तो खंड काव्य की विशेषता क्या होती है, तो देखिए इसमें जो खंड काव्य होता है इसकी कुछ विशेषताएं होती हैं। तो कौन-कौन सी विशेषताएं होती है खंड काव्य की, तो आपको ध्यान रखना है कि जो महाकाव्य की विशेषताएं मैंने आपको बताई थी तो उसके जस्ट अपोजिट खंड काव्य की विशेषताएं होगी। कैसे, तो देखिए यहाँ पर, तो सबसे पहली बात, सबसे पहली विशेषता इसकी यह होगी कि इसका क्षेत्र छोटा होता है। किसका, महाकाव्य, खंड काव्य का। और जो महाकाव्य था तो महाकाव्य का क्षेत्र कैसा था, तो महाकाव्य का क्षेत्र बड़ा था, विस्तृत था। और यहाँ पर इसका क्षेत्र, खंड काव्य का क्षेत्र कैसे होगा, सीमित होगा, मतलब छोटा होता है, ये आपको ध्यान रखना होगा। तो जो खंड काव्य है इसकी विशेषता हम पढ़ रहे हैं, तो इसका क्षेत्र छोटा होता है या सीमित होता है, ये आपको ध्यान रखना होगा। ये इसकी पहली विशेषता होती है। इसके बाद फिर दूसरी विशेषता क्या होगी, तो दूसरी विशेषता होगी फ्रेंड इसमें, दूसरी विशेषता होती है कि इसमें नायक का, इसमें नायक का महान होना जरूरी नहीं होता। इसमें नायक का महान होना जरूरी नहीं है, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, जो खंडकाव्य होगा तो इसमें जो भी नायक है उस नायक का महान होना इसमें जरूरी नहीं है, किसमें, खंडकाव्य में। जबकि महाकाव्य में क्या होता है, महाकाव्य में नायक का महान होना बहुत जरूरी होता है। फिर इसके बाद में अगला आ जाता है कि इसमें तीसरा, तो इसमें तीसरी विशेषता होती है कि खंड काव्य में सर्गों की संख्या निश्चित नहीं होती। इसमें, इसमें सर्गों, तो सर्ग मतलब क्या होता है, अध्याय, जो आपको पहले मैं बता चुका हूं। सर्गों का मतलब क्या हो जाता है यहाँ पर, अध्याय। तो इसमें सर्गों की संख्या निश्चित नहीं है, सर्गों की संख्या निश्चित नहीं है, ठीक है। जबकि जो महाकाव्य होते हैं तो महाकाव्य में कम से कम कितने सर्ग होना चाहिए, तो महाकाव्य में कम से कम आठ सर्ग होना चाहिए, ये उसकी विशेषता होती है महाकाव्य की, ये आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड, ठीक है। अब इसके बाद फिर तो अगली विशेषता इसमें, कि इसमें, इसमें नायक, ठीक है, इसमें नायक के जीवन, नायक के जीवन के किसी एक घटना का वर्णन किया जाता है। नायक के जीवन की, नायक के जीवन की किसी एक घटना का वर्णन किया जाता है। तो ये सब आपको इसमें ध्यान रखना होगा। तो ये सब इसकी विशेषताएं हैं। तो अगर एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए खंड काव्य की विशेषताएं कौन-कौन सी है, तो ये सभी विशेषताएं आपको ध्यान रखनी होगी। आ रहा समझ में? तो ये सभी विशेषताएं आपको ध्यान रखना है। और इसके जस्ट अपोजिट क्या होता है, महाकाव्य की विशेषताएं होती है। तो ये आपको मैंने विशेषताएं बताई यहाँ पर खंड काव्य की। अब इसके बाद देखिए कि खंड काव्य हैं कौन-कौन से। तो इसमें कुछ खंड काव्य और उनके रचनाकार के नाम देखिए यहाँ पर। तो एक तरफ अपन लिख देते हैं यहाँ पर खंड काव्य, ठीक है, एक तरफ हम लिख देते हैं यहाँ पर खंड काव्य और दूसरी तरफ उसके रचनाकार के नाम, ठीक है। अब देखिए इसमें एक तरफ खंडकाव्य है, दूसरी तरफ रचनाकार का नाम होता है। अब यहाँ पर देखिए इसमें खंडकाव्य में नाम पहले, तो खंडकाव्य में कुछ नाम आते हैं जैसे मेघदूत, मेघदूत और ऋतु संहारम, और ऋतु संहारम। तो ये दोनों ही खंड काव्य किसके हैं? तो आपको ध्यान रखना है कि दोनों ही खंड काव्य महाकवि कालिदास के हैं, ठीक है, और ये संस्कृत में लिखित हैं। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा चुका है इनसे कि मेघदात, ये मेघदूत और ऋतु संहारम ये किसकी रचना होती है? तो ये कालिदास की रचना है फ्रेंड, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं जो मेघदूत है, तो मेघदूत में इन्होंने किसका वर्णन किया है? तो इसमें मेघों के माध्यम से संदेश भेजा जाता है, इसलिए इसका नाम ही होता है मेघदूत। और जो ऋतु संहारम होता है, तो ऋतु संहारम में हम देखते हैं कि जो छह ऋतु होती है इनका वर्णन किया गया है, और इसमें सबसे अच्छी ऋतु बसंत ऋतु को बताया गया है, और इसी में इन्होंने बसंत ऋतु को ऋतुराज कहा है कालिदास ने। फिर इसके बाद में अगली रचना देखिए पंचवटी। अगला खंडकाव्य आता है पंचवटी। तो ये किसका है? ये भी मैथिली शरण गुप्त का खंडकाव्य होता है, मैथिली शरण गुप्त। इसके बाद फिर ऐसे ही अगला खंडकाव्य जाता है यशोधरा। यशोधरा, तो यशोधरा ये भी इनका खंडकाव्य होता है, किसका? मैथिली शरण गुप्त का, ये आपको ध्यान रखना होगा। फिर इसके बाद में अगला खंडकाव्य, अगला खंडकाव्य आता है, देखिए इसमें सुदामा चरित, अगला खंड काव्य है सुदामा चरित, और यह किसका खंड काव्य है? तो यह है नरोत्तम मिश्रा का, यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो सुदामा चरित में किसका वर्णन किया गया इनके द्वारा? तो सुदामा चरित में नरोत्तम मिश्रा ने सुदामा जी के बारे में वर्णन किया है, ठीक है। इसके बाद फिर अगला खंडकाव्य आता है, तो देखिए इसमें हल्दी घाटी, अगला आ जाता है हल्दी घाटी। अब हल्दी घाटी यह किसकी रचना है? तो आपको ध्यान रखना यह श्याम नारायण पांडे का है, श्याम नारायण पांडे, ठीक है। तो श्याम नारायण पांडे इन्होंने लिखा है यह हल्दी घाटी। और ये क्या है हल्दी घाटी? ये खंड काव्य है, तो इसमें महाराणा प्रताप का वर्णन है। फिर इसके बाद में अगला जाता है हल्दी घाटी के बाद में पथिक, पथिक। तो यह किसका खंड का, यह किसका खंड काव्य है? तो यह लिखा गया है राम नरेश त्रिपाठी के द्वारा, ये आपको ध्यान रखना होगा। यह किसका खंड काव्य फ्रेंड? तो राम नरेश त्रिपाठी, ये आपको ध्यान रखना होगा। तो ये कुछ महाकाव्य हैं जो मैंने आपको बताए हैं। एग्जाम में इनसे क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि बताइए कि हल्दी घाटी किसका महाकाव्य है, सॉरी किसका खंड काव्य है, तो आपको ध्यान रखना है श्याम नारायण पांडे का। तो इसमें क्या होगा, एग्जाम में एक खंडकाव्य दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इसके रचनाकार का नाम क्या है, या उल्टा पूछ सकता है कि बताइए राम नरेश त्रिपाठी ने कौन सा खंडकाव्य लिखा है, तब आपको बताना होगा पथिक। ये इस प्रकार से क्वेश्चन इनमें पूछे जाते हैं, ठीक है फ्रेंड। अब इसके बाद देखिए, ये तो बताया मैंने आपको खंडकाव्य के बारे में। अब महाकाव्य में और खंड काव्य में दोनों में अंतर क्या होता है, तो ये भी हमें पता होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर अब एक तरफ हम यहाँ पर महाकाव्य लिख देते हैं और एक तरफ खंडकाव्य लिख देते हैं, ठीक है। एक तरफ महाकाव्य और दूसरी तरफ खंडकाव्य। तो ये आपको पता होना चाहिए कि इन दोनों में अंतर क्या है, ठीक है, खंडकाव्य और महाकाव्य। तो देखिए इसमें अंतर, तो दोनों में अंतर क्या है, तो देखिए यहाँ पर पहला अंतर, तो पहला अंतर यह होता है खंड काव्य में और महाकाव्य में। तो महाकाव्य में पहला कि इसका क्षेत्र कैसे होता है, महाकाव्य का क्षेत्र, तो महाकाव्य का क्षेत्र विस्तृत होता है। कैसा होता है? विस्तृत होता है, ये आपको ध्यान रखना होगा। विस्तृत का मतलब क्या हो जाता है कि महाकाव्य का क्षेत्र बड़ा होता है, जबकि जो खंड काव्य होता है तो इसका क्षेत्र कैसा होता है, तो इसका क्षेत्र सीमित होता है, ये आपको ध्यान रखना होगा। सीमित का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर कि जो खंड काव्य होगा तो इसका क्षेत्र छोटा होता है, सीमित होता है, ठीक है। अब इसके बाद फिर दूसरा अंतर इसमें क्या है दोनों में, तो देखिए दूसरा अंतर यह है कि जो महाकाव्य होता है इसमें कम से कम इसमें कम से कम कितने सर्ग होना चाहिए? तो कम से कम इसमें आठ सर्ग जरूरी है या आवश्यक है। जबकि जो खंड काव्य होता है तो खंड काव्य में ऐसे सर्गों की संख्या निश्चित नहीं होती। आ रहा समझ में? जबकि जो खंड काव्य होता है तो इसमें सर्गों की संख्या निश्चित नहीं है। इसमें सर्गों की संख्या निश्चित नहीं है, ये आपको ध्यान रखना होगा, निश्चित नहीं। आ रहा समझ में? अब सर्ग का मतलब यहाँ पर क्या होगा, तो मैं पिछली क्लास में बता चुका हूं कि अध्याय, सर्ग का मतलब होता है अध्याय, ये आपको ध्यान रखना होगा। ये दो अंतर हो गए। इसके बाद फिर तीसरा अंतर क्या होगा, तो तीसरा अंतर ये होता है कि इसमें नायक का महान होना आवश्यक है। इसमें नायक का महान और कुलीन होना ये जरूरी होता है। इसमें नायक का महान और कुलीन होना आवश्यक है। आ रहा समझ में? ये आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड। जबकि जो खंड काव्य होता है तो खंड काव्य में क्या होगा, खंड काव्य में ऐसा कुछ भी जरूरी नहीं होता, ये आपको ध्यान रखना होगा। तो खंड काव्य में यह जरूरी नहीं है, ठीक है, खंड काव्य में यह जरूरी नहीं होता, ये आपको ध्यान रखना होगा एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि खंड काव्य में और महाकाव्य में अंतर क्या है, तो ये अंतर आपको इसमें ध्यान रखना होगा फ्रेंड, ठीक है। इसके बाद फिर और क्या अंतर हो सकता है खंड काव्य में और महाकाव्य में, तो इसमें अपन देखते हैं अगला। तो अगला इसमें आता है कि जो नायक होता है तो नायक को कैसा होना चाहिए, धीरोदात्त होना चाहिए। नायक को कैसा होना चाहिए, धीरोदात्त होना चाहिए, मतलब सूरवीर होना चाहिए, आ रहा समझ में, और धैर्यवान होना चाहिए। जबकि जो खंड काव्य है तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें नायक को धीरोदात्त होना चाहिए। किसको होना चाहिए, नायक को, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना होगा नायक को, नायक को। जबकि जो खंड काव्य होता है तो वहाँ ये खंड काव्य में यह जरूरी नहीं है। आ रहा समझ में? तो इसमें खंड काव्य में ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि जो भी पात्र है उसका बहुत महान होना जरूरी है या फिर वह धीरोदात्त हो। धीरोदात्त का मतलब होता है सूरवीर और धैर्यवान, उसको कहते हैं धीरोदात्त, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो इधर ये महाकाव्य की विशेषता, ये इधर जो महाकाव्य है और इधर ये खंड काव्य है, तो इसमें दोनों में अंतर आपको पता होना चाहिए, जो अंतर मैंने आपको यहाँ पर बताया है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर खंड काव्य और महाकाव्य में अंतर समाप्त हो जाता है। तो कभी-कभी क्या होता है कि एग्जाम में सब क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको बताए हैं।
अब इसके बाद देखिए फ्रेंड, तो यहाँ पर ये खंड काव्य अब समाप्त हो जाता है, ठीक है। अब खंड काव्य के बाद में कौन सा काव्य आता है? तो खंड काव्य के बाद में आता है फिर मुक्तक काव्य, और मुक्तक काव्य के बाद फिर आता है दृश्य काव्य, ठीक है, जो मैं आपको आगे बता रहा हूँ। तो देखिए इसमें जब अपन ने शुरू किया था काव्य को, तो काव्य को जब हमने शुरू किया तो उस टाइम आपको बताया था मैंने कि शुरू में जब हमने काव्य को दो पार्ट में डिवाइड किया था, एक स्वरूप के आधार पर और दूसरा शैली के आधार पर। तो स्वरूप के आधार पर हमने फिर इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, एक श्रव्य में और दूसरा दृश्य में। फिर हमने श्रव्य को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, प्रबंध में और मुक्तक में। फिर हमने प्रबंध को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, महाकाव्य में और खंड काव्य में। तो महाकाव्य और खंड काव्य हो चुके हैं। अब इसके बाद में आते हैं मुक्तक काव्य पर। मुक्तक काव्य के बाद में आएंगे फिर हम दृश्य काव्य पर। तो देखिए इसमें अगला आ जाता है फिर मुक्तक काव्य। अगला है मुक्तक काव्य। अब मुक्तक काव्य किसे कहते हैं? तो मुक्तक काव्य का मतलब होता है जो मुक्त होता है। तो वह काव्य जब मुक्त होता है, किससे मुक्त होता है? तो छंदों के नियम से मुक्त होता है, उसे हम मुक्तक काव्य कहते हैं। आ रहा समझ में? तो सीधी सी बात है, सिंपल भाषा में आपको ध्यान रखना है बिल्कुल कि वह काव्य, वह काव्य जिसमें, जिसमें, जिसमें वर्णों, वर्णों और मात्राओं, ठीक है, वर्णों और मात्राओं की गणना के आधार पर, की गणना के आधार पर कोई रचना नहीं होती, कोई रचना नहीं होती, ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं? मुक्तक काव्य कहते हैं। तो मुक्तक काव्य में जो जितने भी छंद हैं, इसके बाद फिर अपने ये होते हैं वार्णिक छंद हो, मात्रिक छंद हो, ठीक है। तो वार्णिक छंद और मात्रिक छंद में रचनाएं इस काव्य में नहीं की जाती। तो वार्णिक छंद और मात्रिक छंद क्या होता है? तो वार्णिक छंद में वर्णों की संख्या की गणना के आधार पर रचनाएं की जाती है, तो उसको वार्णिक छंद कहते हैं। मात्रिक छंद किसे कहते हैं? तो मात्राओं की गणना के आधार पर जो रचना की जाती है उसको मात्रिक छंद कहते हैं। तो जो मुक्तक छंद होता है, तो मुक्तक छंद इन दोनों ही नियमों से मुक्त होता है, इसलिए इसका नाम है मुक्तक छंद। आ रहा समझ में? तो मुक्तक छंद में क्या होता है कि इसमें जो रचनाएं की जाती है, तो इसमें जो भी रचनाएं की जाएगी तो यहाँ पर मात्राओं और वर्णों की कोई निश्चित संख्या नहीं होती और नहीं इनके नियमों का पालन किया जाता है, इसलिए इसको मुक्तक काव्य कहते हैं। आ रहा समझ में? तो जो मुक्तक काव्य होता है इसका नाम इसलिए मुक्तक काव्य क्योंकि ये छंद के नियमों से मुक्त होता है, इसलिए इसको मुक्तक काव्य कहते हैं। आ रहा समझ में? तो ऐसी कौन कौन सी रचनाएं हैं जो मुक्तक काव्य में लिखी जाती हैं, ऐसी कौन कौन सी रचनाएं हैं जो मुक्तक छंद में लिखी जाती हैं। तो जब हमने आपको छंद पढ़ाया था तो उस समय आपको बताया था कि छंद के तीन प्रकार हो जाते हैं, कौन कौन से? तो एक वार्णिक छंद होता है, एक मात्रिक छंद होता है और एक मुक्तक छंद होता है। आ रहा समझ में?
तो फिर इसके उदाहरण कौन-कौन से हैं, ऐसी कौन-कौन सी रचनाएं हैं जो मुक्तक छंद में लिखी जाती हैं? तो मुक्तक छंद का मतलब क्या हो जाता है कि वह छंद जो वर्णों और मात्राओं की संख्या के नियमों से मुक्त होता है, ऐसा छंद को मुक्तक छंद कहते हैं। तो वर्तमान में जितने भी गीत लिखे जाते हैं, अब वे चाहे फिल्मी गीत हो चाहे फिर धार्मिक गीत हो, ये सभी गीत किस छंद में लिखे जाते हैं? तो ये सब मुक्तक छंद में लिखे जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, तो आधुनिक गीत, आधुनिक गीत, तो आधुनिक गीत जितने भी होते हैं, जितने भी, ये सब किस में आते हैं? मुक्तक छंद में। अब आधुनिक गीत में कौन-कौन से गीत आ जाते हैं? तो आधुनिक गीत में फिल्मी गीत आते हैं और इसमें धार्मिक गीत आते हैं। फिल्मी गीत में फिल्मों के गाने लिखे जाते हैं और धार्मिक गीत में भगवान के भजन लिखे जाते हैं। तो क्या इनमें वर्णों की संख्या और मात्राओं की संख्या निश्चित होती है क्या? नहीं होती। आ रहा समझ में? तो इसलिए इनको किस में रखा जाता है? सबको मुक्तक छंद में रखा जाता है। फिर इसके बाद में वर्तमान में अपन देखते हैं कि जो कविताएं लिखी जाती हैं, ठीक है, तो वर्तमान में जो कविताएं लिखी जाती हैं, जितनी भी कविताएं होती हैं, तो आधुनिक काल के जितने भी कवि होते हैं, ये सभी कवियों ने जो कविताएं लिखी हैं, ये किस छंद में लिखी है? मुक्तक छंद में लिखी है। इनकी रचनाओं में जो कविताएं हैं, इन कविताओं में कहीं पर भी न तो वर्णों की संख्या निश्चित है और न ही मात्राओं की संख्या निश्चित है, क्योंकि अगर हम वार्णिक छंद में या मात्रिक छंद में रचनाएं करते हैं, या कोई भी कवि अगर मात्रिक छंद और वार्णिक छंद में रचनाएं लिखता है तो बहुत कठिन कार्य होता है, क्योंकि उसमें वर्णों का ध्यान रखना पड़ता है, वर्णों की संख्या कितनी होगी इसका ध्यान रखना पड़ता है, उसका अर्थ भी निकलना चाहिए, शब्द भी सही होना चाहिए। ऐसे मात्रिक छंद में मात्राओं का भी ध्यान रखना पड़ता है और उसका अर्थ भी सही होना चाहिए। आ रहा समझ में? तो ये सब आजकल के कवि नहीं करना चाहते, ऐसे झंझट में पड़ना नहीं चाहते आजकल के कवि, इसलिए वे किस छंद में रचनाएं लिखते हैं? सब आधुनिक जितने भी कवि हैं सब मुक्तक छंद में रचनाएं लिखते हैं। आ रहा समझ में? तो जितनी भी कविताएं हैं ये इसमें आ जाती है मुक्तक छंद में, ये आपको ध्यान रखना होगा, मतलब मुक्तक काव्य में। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद में और क्या है, तो इसमें हम देखते हैं कि जैसे मीराबाई के पद हैं, तो मीराबाई के पद किसमें लिखे गए हैं? तो मीराबाई के पद सब मुक्तक छंद में लिखे गए हैं, मतलब मुक्तक काव्य के अंतर्गत आते हैं। फिर इसके बाद में ऐसे आ जाता है अगला सूरदास जी के पद, सूरदास के पद, तो सूरदास के पद किसमें लिखे गए हैं? सब मुक्तक छंद में लिखे गए, मतलब मुक्तक काव्य के उदाहरण हैं। तो ये आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड, जो हमने यहाँ पर आपको मुक्तक काव्य के उदाहरण बताए हैं। तो एग्जाम में आपसे हो सकता है पूछ लें कि बताइए जो फिल्मी गीत हैं ये किस छंद में लिखे जाते हैं, तो मुक्तक छंद में लिखे जाते हैं। या ये किस काव्य के उदाहरण है, तो आपको ध्यान रखना है मुक्तक काव्य के उदाहरण है, ये आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है फ्रेंड, तो ये हुआ मुक्तक काव्य। अब आगे आते हैं हम दृश्य काव्य पर। ठीक है, <clears throat> अगला देखिए इसमें दृश्य काव्य। अब दृश्य काव्य किसे कहा जाता है, ये देखिए इसमें दृश्य काव्य। तो दृश्य काव्य का मतलब होता है कि जिसे देखकर आनंद की अनुभूति होती है उसे हम दृश्य काव्य कहते हैं। तो जिसे हम देखें और सुने, और देखने और सुनने के बाद हमें जो मजा आता है उसे हम दृश्य काव्य कहते हैं। जैसे आप कभी-कभी टीवी पर नाटक देखते हैं, ये क्या है? दृश्य काव्य। आप टीवी पर किसी नाटक को देखते हैं और सुनते भी हैं, उसको हम दृश्य काव्य कहते हैं। सिनेमा में आप जाते हैं कभी नाटक, सिनेमा में जब आप जाते हैं, कोई भी मूवी देखने जाते हैं, तो आप वहाँ पर सिनेमा में देख रहे हैं और उसको सुन भी रहे हैं। कोई भी मूवी है, कोई भी फिल्म है, उसको देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं। तो इन सबको किसमें शामिल किया जाता है? दृश्य काव्य में। फिर इसके बाद कभी-कभी क्या होता है कि मंच पर कोई नाटक का प्रस्तुतिकरण किया जाता है या कोई नाटक प्रस्तुत किया जाता है, तो वह भी क्या होगा? वह भी दृश्य काव्य होगा, क्योंकि आप उसे देखते भी हैं और सुनते भी हैं। तो कुल मिलाकर बात क्या है दृश्य काव्य में कि वह काव्य जिसे देखकर और सुनकर आनंद की अनुभूति होती है तो उसे हम दृश्य काव्य कहते हैं। ठीक है, तो जिस काव्य में देखकर, जिस काव्य को देखकर या जिस काव्य में, जिस काव्य को देखकर, ऐसे लिखो, जिस काव्य को देखकर या सॉरी देखकर तथा सुनकर, ठीक है, देखकर तथा सुनकर, देखकर तथा सुनकर जो आनंद की अनुभूति होती है उसे हम दृश्य काव्य कहते हैं। आ रहा समझ में? इसमें क्या होगा दृश्य काव्य में? तो हम दृश्य काव्य में देखेंगे भी और सुनेंगे भी। तो देखकर और सुनकर जो आनंद की अनुभूति होती है उसे हम दृश्य काव्य कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। जो उदाहरण मैंने आपको बताए हैं, जैसे कभी-कभी हम टीवी पर कोई भी सीरियल देखते हैं तो हम उसको देखते भी हैं और सुनते भी हैं और उसके बाद हमें आनंद की अनुभूति होती है। तो इनको किसमें शामिल किया जाता है? दृश्य काव्य में। फिर इसके बाद में जैसे आप कभी-कभी, अ, कहीं पर कोई नाटक देखते हैं तो कई बार आपने देखा होगा कि कहीं पर कोई कार्यक्रम होता है तो मंच पर नाटक दिखाए जाते हैं, मंच पर नाटक का प्रस्तुतिकरण होता है, ठीक है, तो वह भी क्या होगा? दृश्य काव्य होगा, क्योंकि आप उसको देखेंगे भी और सुनेंगे भी, तो इसे हम कहते हैं दृश्य काव्य। ये आपको ध्यान रखना है। अब इसके अंतर्गत क्या क्या आ जाता है, तो इसके अंतर्गत आपको ध्यान रखना है कि इसमें जो उदाहरण होते हैं इसके, तो उदाहरण के रूप में आपको ध्यान रखना है कि इसमें नाटक ये आ जाता है, फिर इसके बाद में क्या आते हैं, तो इसमें नाटक और जो चलचित्र होते हैं तो चलचित्र को भी इसमें शामिल किया जाता है। अब चलचित्र किसे कहते हैं फ्रेंड? चलचित्र मतलब चलते हुए चित्र, उसको कहते हैं चलचित्र। मतलब टीवी पर देखते हैं, जो सिनेमा पर अपन देखते हैं, ठीक है, तो सिनेमा पर देखते हैं, ये सब क्या है, सब चलचित्र होते हैं, चलते चलते चित्र इनको दिखाया जाता है, इसलिए अपन इसको चलचित्र कहते हैं। तो इन सभी को किसमें शामिल किया गया है, दृश्य काव्य में शामिल किया गया है। अब कुछ नाटक मैं आपको बताता हूँ। तो कुछ नाटक में जैसे, तो देखिए इसमें एक तरफ इसमें हम देखते हैं कि नाटक और दूसरी तरफ उनके नाटककार का नाम, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसमें पहले नाटककार और नाटक के नाम, तो नाटक में पहला नाम अपन देखते हैं यहाँ पर दीपदान, ठीक है। तो दीपदान ये नाटक है और ये किसका नाटक है, तो आपको ध्यान रखना है कि यह डॉक्टर राम कुमार वर्मा का है, राम कुमार वर्मा, ठीक है। तो राम कुमार वर्मा का यह है नाटक, ध्यान रखेंगे आप। तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए दीपदान किसका नाटक होता है, तो ये आपको ध्यान रखना राम कुमार वर्मा का। फिर इसके बाद में अगला नाटक आ जाता है जैसे भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा, ठीक है। तो भारत दुर्दशा ये किसका नाटक है, तो आपको ध्यान रखना है भारतेंदु हरिश्चंद्र का। किसका नाटक है ये? भारतेंदु हरिश्चंद्र का, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है फ्रेंड। तो ये बताया मैंने आपको नाटक। इसके बाद में फिर और नाटक देखिए है तो बहुत सारे। तो अगला नाटक आ जाता है कि जैसे मिट्टी की गाड़ी, अगला है मिट्टी की गाड़ी। फिर इसके बाद में अगला नाटक आ जाता है आगरा बाजार, आगरा बाजार। और इसके बाद फिर चरणदास चोर, चरणदास चोर। तो ये सब क्या है, तो ये सब नाटक है। और किसके नाटक है ये, तो आपको ध्यान रखना होगा हबीब तनवीर का। तो हबीब तनवीर कौन थे, तो हबीब तनवीर हमारे मध्य प्रदेश के रहने वाले होते हैं, हबीब तनवीर, ठीक है, जो एक बहुत बड़े रंगकर्मी हैं, हालांकि उनकी डेथ हो चुकी है अब तो, अब नहीं है। तो ये रंगकर्मी भी थे, तो ये खुद नाटक लिखते भी थे और उसका प्रदर्शन भी करते थे ये, आ रहा समझ में। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर कुछ नाटककार और उनके नाटकों के नाम मैंने आपको बताए हैं। तो इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल हम कब पढ़ेंगे, तो जब हिंदी साहित्य का विकास का टॉपिक मैं आपको पढ़ाऊँगा तो वहाँ पर और हम पूरा डिटेल में इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर यह दृश्य काव्य का टॉपिक समाप्त हो जाता है। अब इसके बाद फ्रेंड शुरू होता है शैली के आधार पर काव्य।
तो जब हमने शुरू किया था कि काव्य के कितने प्रकार होते हैं, तो काव्य के दो प्रकार होते हैं, एक होता है स्वरूप के आधार पर और दूसरा हो जाता है शैली के आधार पर प्रकार। तो स्वरूप के आधार पर मैं आपको पढ़ा चुका हूं, अब हम शुरू करने जा रहे हैं शैली के आधार पर। तो देखिए इसमें शैली के आधार पर काव्य के प्रकार कितने होते हैं, शैली के आधार पर, ठीक है। तो शैली के आधार पर काव्य के कितने प्रकार होते हैं, तो देखिए इसमें पहला प्रकार हो जाता है पद्य काव्य, पहला हो जाता है पद्य काव्य, और दूसरा प्रकार हो जाता है गद्य काव्य, दूसरा हो जाता है गद्य काव्य, और तीसरा हो जाता है चंपू काव्य। तो ऐसे इसमें तीन काव्य हमको पढ़ना है, किसमें, ये शैली के आधार पर काव्य में। तो एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है आपसे कि बताइए शैली के आधार पर काव्य के कितने प्रकार होते हैं, तो ये काव्य के तीन प्रकार होते हैं जो आपको याद रखना होगा। अब पहला होता है पद्य काव्य, तो इसमें शुरू कर रहे हैं हम किसको, पद्य काव्य को। तो देखिए इसमें पद्य काव्य में, तो पहले अपन इसमें शुरू कर रहे हैं पद्य काव्य। अब पद्य काव्य को ऐसा भी लिख सकते हैं या फिर आप उसको ऐसा भी लिख सकते हैं, दोनों ही प्रकार से सही है, पद्य काव्य। अब पद्य काव्य किसे कहा जाता है फ्रेंड, तो आपको ध्यान रखना है कि जब किसी भी कथा का वर्णन पंक्तियों या पद्य के रूप में किया जाता है तो उसे हम पद्य काव्य कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो किसी भी कथा का वर्णन जब हम किसमें करेंगे या कोई भी वर्णन, ठीक है, तो किसी भी, ठीक है, किसी भी कथा का वर्णन, किसी भी कथा का वर्णन जब, किसी भी कथा का वर्णन जब पंक्तियों, पंक्तियों के रूप में किया जाता है, के रूप में किया जाता है तो उसे हम पद्य काव्य कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। अब कौन-कौन से ऐसे रचनाएं हैं जो पंक्तियों बद्ध लिखी जाती हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि जो अलंकार अपन लिखते हैं तो अलंकार किस में आते हैं, अलंकार ये पद्य काव्य में ही आते हैं। फिर इसके बाद में जैसे चौपाई है, रोला है, सोरठा है, दोहा है, ये किस में आते हैं, पद्य काव्य में आते हैं। फिर कविताएं किस में आती हैं, तो कविताएं भी इसमें आती है, ये आपको ध्यान रखना होगा। तो इसमें पद्य काव्य में किसको किसको शामिल किया जाता है, तो इसमें हम देखते हैं कि कविताएं इसमें शामिल की जाती है पद्य काव्य में, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो कविताएं इसमें शामिल की जाती हैं। फिर इसके बाद जो अलंकार होते हैं, ठीक है, अलंकार। तो अलंकार को भी किसमें शामिल किया जाता है? पद्य काव्य में शामिल किया गया है। फिर इसके बाद में कुछ चौपाई होती है, दोहा होता है, सोरठा होता है, दोहा, फिर इसके बाद में चौपाई, ठीक है, चौपाई, इन सबको किसमें शामिल किया जाता है? तो इन सबको हम पद्य काव्य में शामिल करते हैं, ये आपको ध्यान रखना होगा। अब इसमें जिस कविताओं में जैसे नाम बताऊं मैं आपको, तो पुष्प की अभिलाषा, तो पुष्प की अभिलाषा कितने लिखी थी? ठीक है, पुष्प की अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा, ठीक है, पुष्प की अभिलाषा, तो ये किसकी थी? माखनलाल चतुर्वेदी की, माखनलाल चतुर्वेदी। तो इसमें हम देखते हैं कि ये कौन सा काव्य है, ये पद्य काव्य है। ऐसे फिर झांसी की रानी, ये किसकी रचना थी? सुभद्रा कुमारी चौहान की। तो ये भी क्या हो जाएगा? पद्य काव्य में शामिल किया जाएगा, झांसी की रानी, ठीक है, झांसी की रानी। तो ये क्या है? पद्य काव्य मतलब कविता है, और किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा लिखी गई थी, सुभद्रा कुमारी चौहान, ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो इसमें अपन देखते हैं कि जितने भी काव्य हैं जो पंक्तिबद्ध लिखे जाते हैं, पंक्तियों के रूप में लिखे जाते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं? पद्य काव्य कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना होगा। इसके बाद फिर ऐसे अपन देखते हैं कि और भी बहुत सारी रचनाएं हैं जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा लिखी गई है। फिर इसके बाद में जो रविन्द्रनाथ टैगोर थे, तो उन्होंने भी जो गीतांजलि लिखी है वह भी पद्य के रूप में लिखी गई है, और उस गीतांजलि को 1913 में, तो रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए 1913 में इन्हें नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। तो ये सब पद्य काव्य के ही उदाहरण होते हैं। अब इसके बाद देखिए गद्य काव्य, अगला देखिए इसमें गद्य काव्य। अब गद्य काव्य किसे कहते हैं? तो इसमें देखिए जरा, गद्य काव्य, ठीक है, तो ये दूसरा प्रकार है शैली के आधार पर। तो गद्य काव्य का मतलब क्या होता है कि जब रचना, कोई भी कथा गद्य के रूप में लिखी जाती है तो उससे हम गद्य काव्य कहते हैं। आ रहा समझ में? इसमें क्या होगा कि जब कथा को या किसी भी कथा का वर्णन, जब किसी कथा का वर्णन, जब किसी कथा का वर्णन गद्य के रूप में किया जाता है, गद्य के रूप में किया जाता है तो उसे हम गद्य काव्य कहते हैं। यह आपको ध्यान रखना होगा। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा गद्य काव्य में, तो पद्य काव्य में बताया था कि पंक्तियों के रूप में कथा लिखी जाती है। अब यहाँ पर कैसे लिखा जाएगा? तो यहाँ पर गद्य के रूप में लिखा जाएगा, मतलब यहाँ पर पंक्तिबद्ध नहीं होगा। यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे? हम यहाँ पर ऐसे पैराग्राफ के रूप में इसको लिखा जाता है। जो भी राइटर होगा, जो भी लेखक होगा, इसे पैराग्राफ के रूप में लिखते हैं, ये आपको ध्यान रखना होगा। अब इसमें किसको किसको शामिल किया जाता है, तो इसमें आपको ध्यान रखना फ्रेंड, इसमें किसे किसे शामिल किया जाता है। तो देखिए इसमें कहानी को, इसमें किसे शामिल किया जाएगा? कहानी को। और किसको शामिल किया जाता है? नाटक को। और किसको शामिल करते हैं इसमें? उपन्यास को। तो कहानी, नाटक, उपन्यास, एकांकी, ये इन सबको किसमें शामिल किया जाता है? तो इन सबको गद्य काव्य में शामिल किया गया है। आ रहा समझ में? तो ये आपको इसमें ध्यान रखना होगा फ्रेंड। अब इसके बाद में कुछ कहानी के नाम जैसे मैं आपको बताता हूँ कि जैसे पंच परमेश्वर, तो पंच परमेश्वर किसकी कहानी होती है? तो ये मुंशी प्रेमचंद की होती है, जो आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, पंच परमेश्वर, पंच परमेश्वर, ठीक है, पंच परमेश्वर, पंच परमेश्वर, ये किसकी रचना होती है? तो ये मुंशी प्रेमचंद की रचना होती है, मुंशी प्रेमचंद। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारी रचनाएं होती हैं जिसको हम आगे पढ़ेंगे। जब हिंदी साहित्य का विकास मैं आपको पढ़ाऊंगा तो उसमें बहुत सारी अपन कहानी के बारे में आपको पढ़ेंगे। ठीक है, बहुत सारी रचनाएं मैं आपको पढ़ाऊंगा इनमें, जिसमें कहानी और कहानीकार, फिर उपन्यास और उपन्यासकार, निबंध और निबंधकार, फिर एकांकी और उसके एकांकीकार, इसके बाद फिर जो आत्मकथाएं होती हैं तो आत्मकथाओं को भी गद्य में ही शामिल किया जाता है, गद्य काव्य में उन्हें शामिल किया जाता है। क्योंकि जब भी कोई आत्मकथा लिखी जाती है तो कैसे लिखी जाती है? ऐसे पैराग्राफ के रूप में लिखी जाती है। आ रहा समझ में? वाक्य के रूप में उन्हें लिखा जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर ये गद्य काव्य भी समाप्त हो जाता है। अब इसके बाद फिर आगे देखिए, इसमें तीसरा आ जाता है चंपू काव्य। अब चंपू काव्य देखिए तो चंपू काव्य किसे कहते हैं? तो शैली के आधार पर अपन देखते हैं कि इसमें तीसरा प्रकार हो जाता है चंपू काव्य। तीसरा प्रकार होता है चंपू काव्य। अब चंपू काव्य किसे कहते हैं? तो आपको ध्यान रखना है कि जब गद्य और पद्य दोनों को मिश्रित रूप से लिखा जाता है तो ऐसे काव्य को हम चंपू काव्य कहते हैं। इस चंपू काव्य का प्रचलन पहले संस्कृत में था, लेकिन बाद में फिर धीरे धीरे हिंदी में भी इसका प्रचलन शुरू हो चुका है। हर समझ में? तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि चंपू काव्य किसे कहते हैं? तो जब कोई रचना या जब गद्य और पद्य, जब गद्य और पद्य, जब गद्य और पद्य दोनों में दोनों में कोई रचना लिखी जाती है, कोई रचना की जाती है तो उसे हम चंपू काव्य कहते हैं। आपको ध्यान रखना होगा। तो चंपू काव्य में क्या होता है? तो इसमें गद्य और पद्य दोनों में रचनाएं लिखी जाती है। मतलब क्या होगा इसका? मतलब ये होगा कि जब कोई भी रचनाकार रचनाएं लिखेगा तो क्या होगा कि कुछ भाग उसका किसमें लिख देगा वह? गद्य में, और कुछ भाग किसमें लिख देगा? पद्य में। तो ऐसी रचना को या ऐसे काव्य को हम पद्य काव्य कहते हैं, सॉरी चंपू काव्य कहते हैं। तो इसका एग्जाम्पल क्या है जो गद्य और पद्य दोनों में लिखी गई है? तो इसका उदाहरण आता है जैसे सिद्धराज। इसका उदाहरण क्या है हमारे पास? तो इसका उदाहरण है सिद्धराज। और यह सिद्धराज किसने लिखा है? तो यह सिद्धराज लिखा है मैथिली शरण गुप्त ने। सिद्धराज किसने लिखा है यह? तो यह मैथिली शरण गुप्त ने लिखा है, जो आपको ध्यान रखना होगा। तो एग्जाम में अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताइए एक चंपू काव्य का उदाहरण क्या होगा, तो चंपू काव्य का उदाहरण है सिद्धराज। ठीक है, तो ये क्या है सिद्धराज? तो ये चंपू काव्य है, किसके द्वारा लिखित है? तो मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा लिखी हुई है और इसमें गद्य और पद्य दोनों में ही रचनाएं लिखी गई है। ठीक है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? इसलिए इसको चंपू काव्य कहते हैं। तो एग्जाम में आपसे पूछ सकता है। तो इसमें क्वेश्चन कैसे पूछेगा? तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए चंपू काव्य किसे कहते हैं, पहली बात। दूसरा कि सिद्धराज कौन सा काव्य है, गद्य काव्य है, पद्य काव्य है, चंपू काव्य है? तो आपको बताना होगा इसमें चंपू काव्य। तीसरा आपसे पूछा जा सकता है कि यह किसके द्वारा रचित है, तो आपको ध्यान रखना होगा मैथिली शरण गुप्त के द्वारा। उल्टा पूछा जा सकता है कि मैथिली शरण गुप्त के द्वारा एक रचित चंपू काव्य का उदाहरण बताइए, तो आपको ध्यान रखना है ये सिद्धराज आता है। ठीक है फ्रेंड, तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ पर ये हमारा काव्य का टॉपिक समाप्त हो जाता है। ठीक है, अब इसमें अभी तक इससे बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो अभी तक जो ज़्यादा क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं ये महाकाव्य से और खंड काव्य से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे गए हैं। चंपू काव्य से पूछा है तो चंपू काव्य की परिभाषा इससे पूछी गई है कि चंपू काव्य कहते किसे हैं। ठीक है, इसके उदाहरण तो अभी तक कम पूछे गए हैं, तो अगर पूछे भी तो मैंने आपको यहाँ पर बताया है। तो इसी के साथ फ्रेंड आज का हमारा सेशन समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो जल्दी ही आपके लिए लेकर प्रस्तुत होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।